सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप Real Cricket 24 खेलते हैं, जो आपकी ये गेम है, अगर आप इसको खेलते हैं और आपको प्रॉब्लम आती है ऑटो बैक की, जब भी आप इस गेम को खेल रहे होते हैं आपकी जो गेम है ऑटोमेटिक यहाँ पर क्लोज़ हो जाती है, बंद हो जाती है। या तो आप इसको ओपन करते हैं तुरंत ही ये बंद हो जाती होगी, या फिर आप जब गेम खेल रहे होते हैं बीच में ये ऑटो बैक हो जाती है। अगर आपको ऑटो बैक से रिलेटेड ये प्रॉब्लम आ रही है आपकी Real Cricket 24 के अंदर, तो आपको क्या करना है, इसका सोल्यूशन मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं ये गेम है कुछ लोगों की तो ओपन होते ही यहाँ पर ऑटो बैक हो जाती है, बंद हो जाती है। कुछ लोग यहाँ पर इसको खेल रहे होते हैं तो बीच में ये बंद हो जाती है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है जान लीजिए। सबसे पहला काम, आपको आना है प्ले स्टोर में और यहाँ पर सर्च करना है जो आपकी गेम है Real Cricket 24, सर्च कर लेनी है और यहाँ पर इसको आपको अपडेट कर लेना है। अगर आपको अपडेट आया है तो इसको अपडेट कर लें। जैसा कि आप देख सकते हैं मुझे अपडेट नहीं आया, मैंने अप टू डेट करके रखी हुई है। अगर आप अपडेट नहीं करेंगे तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है, टेक्निकल इशू होने की वजह से आपको प्रॉब्लम आएगी। मेक श्योर आप अपडेट कर लें। अपडेट करने के बाद डायरेक्टली आपको सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद स्क्रॉल करना है नीचे, यहाँ पर ऐप्स पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको मैनेज ऐप्स देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर सर्च बार में आपको Real Cricket जो आपकी गेम है उसको सर्च करना है। आ चुकी है, यहाँ से इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको ये शो हो जाएगा, नीचे क्लियर डेटा लिखा है, क्लियर डेटा पर क्लिक करिए और इसका क्लियर कैश, फिर क्लियर ऑल डेटा कर दीजिए। Then उसके बाद फोर स्टॉप आपको शो कर रहा है, फोर स्टॉप करिए इसको। और जितनी भी परमिशंस होंगी, जितनी भी परमिशंस आपको देखने को मिल रही हैं, सभी परमिशंस को अलाउ कर देना है। देख सकते हैं परमिशन अलाउ जैसे ही आप कर देंगे then आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको एक बात का ध्यान रखना होगा, जब भी आप अपनी गेम को ओपन करें, ओपन करने से पहले आपके बैकग्राउंड में जितनी भी आपने एप्लीकेशन रन करवा रखी होंगी, जो भी आपने गेम ओपन कर रखी होगी, बैकग्राउंड से उनको आपको रिमूव करना होगा। ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ। सपोज कर लीजिए ये ऐप परमिशन खुली हुई है, यहाँ पर इसको बंद करते हैं, प्ले स्टोर को बंद करते हैं, ऐप इन्फो को बंद करते हैं, यूट्यूब खुला हुआ है इसको बंद करते हैं, गैलरी को बंद कर देते हैं। जितनी भी एप्लीकेशंस आपकी यहाँ पर ओपन होगी बैकग्राउंड में, सभी को आपको रिमूव कर देना होगा। आपकी जो प्रॉब्लम होगी वो आपको फिर से देखने को नहीं मिलेगी, इस बात को आपको ध्यान रखना है। फिर उसके बाद आपको एक और काम कर लेना होगा, आपको आना है सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद आपको चेक करना है आपके मोबाइल की स्टोरेज। तो यहाँ पर स्टोरेज है मेरे मोबाइल की, देख सकते हैं सिक्सटी फोर जी बी का जो मेरा मोबाइल की स्टोरेज है और यहाँ पर three point five G B खाली है। मतलब पाँच से छः जी बी जो मेरे मोबाइल की स्टोरेज है वो कम से कम खाली रहनी चाहिए, आपके मोबाइल की भी खाली रहनी चाहिए, तो आपको यहाँ पर ऑटो बैक की प्रॉब्लम नहीं आएगी। इस बात का आपको ध्यान रखना होगा गाइज, ये काम आपको ज़रूर से कर लेना है, स्टोरेज भी खाली कर लेनी है। उसके बाद आपको क्या करना होगा, पावर बटन दबाना है, अपने मोबाइल को एक बार रिबूट कर लेना है या फिर रिस्टार्ट कर लेना है। जैसे आपका मोबाइल रिबूट या रिस्टार्ट होके फिर से ऑन होगा और आप जो है गेम प्ले करेंगे, ऑटो बैक की प्रॉब्लम आपको फिर से देखने को नहीं मिलेगी। सो गाइस, आज के वीडियो में आपको यही बताना था। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you all.